उसकी वजह से। एनीवेज, ये वो स्लाइड्स हैं जो वेबिनार में मैं दिखा चुका हूं। मैं जरा थोड़ा सा फ्लैश करूंगा। I don't want to discuss all this because I hope कि ये हमें समझ आती है कि ये PMI के डिफरेंट स्टैंडर्ड्स हैं जो मैं आपको यहाँ फ्लैश कर रहा हूँ। मैं आहिस्ता आहिस्ता फ्लैश करता हूँ ताकि अगर बीच में किसी का कोई क्वेश्चन हो तो आप बीच में पूछ भी सकें, मगर I am not going to explain them. ये डिफरेंट स्टैंडर्ड्स हैं PMI के और मुख्तलिफ उनकी तरीक़ेकार हैं। कुछ प्रैक्टिस स्टैंडर्ड्स होते हैं, कुछ गाइड्स होती हैं, कुछ प्रैक्टिस गाइड्स होती हैं, इस तरह से एक्सटेंशंस हैं, मैच्योरिटी मॉडल है, कॉम्पिटेंसी डेवलपमेंट फ्रेमवर्क्स हैं, लेक्सिकॉन्स हैं, ये सब कुछ। तो ये वो तमाम चीजें हैं जी जिनके ऊपर हम बेस करते हैं। एक ह्यूज अंबार है, बहुत सी चीजें हैं इसके अंदर, और वो सब की सब जो हैं वो हम साथ लेके चलते हैं। Naturally you have to cross reference, आपको इन चीजों को रेफर करने की जरूरत पड़ती है अपनी तैयारी के दौरान भी, या फॉर that matter आप अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में जब एक्सपीरियंस करते हैं, जब काम करते हैं। मेरे हिसाब से प्रैक्टिकल लाइफ में इन चीजों को रेफर करना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एग्जाम का फोकस तो मेरे हिसाब से कोई अच्छा फोकस नहीं है। सिर्फ एग्जाम पास करने के लिए हम सर्टिफिकेशन पास करते हैं, ये तो कोई काफी नहीं है। Basically you should be capable enough to apply that knowledge in your practical life, whether you are a PMP or not, that does not matter. अगर आप उस नॉलेज को अपने प्रैक्टिकल लाइफ में अप्लाई करने के काबिल हैं तब तो मजा आया, otherwise this is an exercise which is futile. बहुत से लोग, ज्यादातर लोग तो ऐसे ही पढ़ने के लिए आते हैं कि जी हमें सर्टिफिकेशन करनी है और सिर्फ उसके अलावा उनका कोई फोकस नहीं होता। तो मैं ऐसे बहुत से पीएमपीज को जानता हूं जो बिल्कुल प्रैक्टिस नहीं करते, जो सिर्फ सर्टिफिकेशन की वजह से जमे बैठे हुए हैं। और ये वही लोग हैं जो इन अ वे इस स्टैंडर्ड के खिलाफ बोलते हैं और इसमें कीड़े निकालते हैं। अगर आप इससे कन्विंस्ड हो, अगर इसमें कोई चीज गलत भी है तो आप उसको डिफेंड करने की कोशिश करते हैं या उसकी रीजन फाइंड करने की कोशिश करते हैं। लेकिन इस तरह की कुछ एबनॉर्मेलिटीज मार्केट में एग्जिस्ट करती हैं, तो don't be fooled by that. इसके अलावा मैंने आपको बताया था कि PMP का एग्जाम हो या CAPM का एग्जाम हो, दोनों तकरीबन चूंकि एक ही मैटर को कनेक्ट करते हैं, लेकिन PMP is a senior exam, CAPM is a junior exam. CAPM का जो एग्जाम है वो प्योरली A guide to project management body of knowledge के ऊपर मैप्ड है। मतलब इसमें कोई बात उससे बाहर से नहीं आ सकती। एंड सेकेंडली CAPM बहुत ज्यादा डेप्थ में एड्रेस नहीं करता चीजों, सिर्फ सतही तौर पे बेसिक स्किल्स जो हैं हर नॉलेज एरिया के आपको अगर आते हैं तो probably you can do CAPM exam. CAPM की सर्टिफिकेशन पहले रिन्यूएबल नहीं थी, अब हो गई है, तो ये भी उनको एक एडवांटेज हो गया कि अगर आपने CAPM किया है तो आप उसको रिन्यू भी करवा सकते हैं। और PMP तो खैर पहले ही ऐसे था। PMP के अंदर ड्रास्टिक चेंजेस आई हैं और इनकी एक तो ये हैंडबुक मैंने आपको दिखाई, इनकी अपनी अपनी हैंडबुक है, मैं उनको डिस्कस कर भी चुका हूं वेबिनार के दौरान। हैंडबुक ये बताती है कि PMP या CAPM के लिए अप्लाई करने का तरीकाकार क्या है और इस तरह की सब बातचीत, क्या चीजें होती हैं और ये वगैरह, एग्जाम कैसा आएगा और कितने क्वेश्चंस कहाँ से होंगे। लेकिन ये चीज का ज्यादा नॉलेज आपको मिलेगा एग्जामिनेशन कंटेंट आउटलाइंस। ये दो अलग से किताबें हैं जो कि आप डाउनलोड कर सकते हैं और इसके अंदर बाकायदा आपको जो क्वेश्चंस आने हैं वो जिस मैटर से आने हैं वो matter task by task defined. फिर मैंने इन दोनों हैंडबुक्स को डिस्कस किया था, मैं अभी इनको डिस्कस नहीं कर रहा। एग्जामिनेशन प्रोसेस है, एग्जाम एप्लीकेशन फिलिंग कैसे की जानी है, अप्लाई कैसे करना है, जॉब टास्क एनालिसिस किस तरह से होता है उसके ऊपर बातचीत है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया PMP का, CAPM का। अगर बीच में किसी का क्वेश्चन आए तो आप हाथ खड़ा कर सकते हैं, मैं रुक के आपको जवाब दे दूंगा। मैं जनरली ये एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि most of you have already heard about it. अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप हाथ खड़ा कर सकते हैं। इसी तरह CAPM का इनकी एग्जाम फीस है वो भी मैं आपको बता चुका हूं, PMP की एग्जाम फीस, री एग्जामिनेशन की फीस, इसी तरह CAPM उसका री एग्जामिनेशन, फिर जो आप इसको रिन्यू करेंगे तो उसको कहते हैं सीसीआर सर्टिफिकेशन रिन्यूअल। तो दोनों सर्टिफिकेशंस के लिए अलग अलग सिक्सटी डॉलर उसकी रिन्यूअल बनती है। खैर एनीवेज आप में से कोई CAPM का तो कैंडिडेट है ही नहीं, इसलिए we can leave out CAPM. Exam को स्केड्यूल कैसे किया जाता है वो तरीकाकार, टेस्ट सेंटर में आप किस तरीके के साथ टेस्ट सेंटर को सिलेक्ट करते हैं, एग्जाम प्रॉक्टर्ड अगर आप घर से दे रहे हैं तो कैसे दिया जाएगा, एग्जाम कैंसिल कब कब और कैसे किया जा सकता है, और अगर इमरजेंसी हो जाती है तो आप क्या करेंगे, एग्जाम के अंदर आपको क्या क्या अपनी क्या कहते हैं आइडेंटिफिकेशंस लेके जानी होती हैं। जी फयाज साहब।
जी sir thank you sir just उसके ऊपर बात करते हुए कि एग्जाम सेंटर में देना ज़्यादा बेनिफिशियल रहता है घर पर मैंने ऑनलाइन कुछ देखी थी अगेन वीडियोस तो वो कह रहे थे ऑलमोस्ट सेम होता है लेकिन एक डिफरेंस होता है कि घर पर आपको पेपर अलाउ नहीं होता आ, और I think white board available होता है जो कि डिफिकल्ट होता है उस पर ड्रॉ करना।
हम्म।
आ, लेकिन अगर आप सेंटर में जाते हैं तो उधर आपको पेपर अलाउ होता है और you feel comfortable with that.
जी जी।
तो आपका क्या रिकमेंडेशन है कि ये एज होता है यानी किस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं जिसमें पेपर की जरूरत यानी आउट ऑफ 200 में भी फाइव टेन परसेंट ऐसे क्वेश्चन आते हैं जिसमें हमें पेपर चाहिए होता है और आप क्या रिकमेंड करेंगे कि हम सेंटर बेस्ड ही यानी कंसीडर करें या वाइट बोर्ड क्योंकि white board would be difficult ना वो पेंट में पेंट जैसा आई थिंक होता है तो वो it's it will take certainly time कि वो थोड़ा टाइम लगेगा उसको बनाते हुए तो उस पर जरा कमेंट करें प्लीज कैसे क्या रिकमेंडेशंस हैं आपकी?
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म। राइट राइट। सर पहली बात पहली बात तो ये है कि मुझे कितने एग्जाम्स मैंने दिए हैं पूरे एग्जाम के दौरान कागज का ख्याल ही नहीं आता किधर पड़ा हुआ है और पेंसिल किधर पड़ी हुई है, एक्सेप्ट फॉर कोई वन ऑड चांस कोई कैलकुलेशन प्लस माइनस करनी है, वेरी ऑड, मतलब कोई एक या दो टाइम्स मुझे जरूरत पड़ेगी, उसमें मेरा ख्याल है अगर आपको बोर्ड पे लिखना पड़ जाता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। दूसरी बात है कि आजकल तो लोग वो मोबाइल और वो पेन क्या कहते हैं पेन आते हैं उनके साथ और उसी के ऊपर लिखना भी आसान होता है, तो वो वो तरीका भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप।
नोट।
अ, तो, अच्छा एक मिनट तौकीर साहब, एक मिनट जरा फिर।
तो सॉरी जी जी।
जी सुहेल साहब, मैं एक्चुअली फयाज साहब के क्वेश्चन को आगे बढ़ा रहा हूँ।
जी जी।
थोड़ा सा इस बारे में बता दीजिए कि पाकिस्तान में ये टेस्टिंग सेंटर्स जो जो फिजिकली जाके टेस्ट देने वाले हैं वो किन किन शहरों में अवेलेबल हैं?
जी। ओके सर, पहले इनका टेस्ट होता था प्रोमेट्रिक टेस्टिंग सेंटर्स के अंदर, जो उन्होंने डिसकंटिन्यू कर दिया, और मुझे इस बात का बहुत ही दुख है क्योंकि जो क्वालिटी प्रोमेट्रिक टेस्ट सेंटर की थी वो नहीं मिल सकती आपको। मतलब इतना सुकून और ना कोई नॉइज ना कोई और हिसाब किताब। व्यू का जो नया टेस्टिंग सेंटर्स हैं, वर्चुअल यूनिवर्सिटी एंटरप्राइज VUE, इनके testing centre at least in Pakistan they are so pathetic, गंदी गंदी जगहों पे बने हुए हैं। इधर ब्लू एरिया में Islamabad में एक बना हुआ है और वहां आप जाके एग्जाम मैंने एक दिया था, वहां पे ठक ठोकी होती रहती है, बंदा क्या करे। एक खातून एग्जाम देने के लिए गई, वो कहती हैं जी इतना ठंड थी और उन्होंने कोई हीटर भी नहीं लगाया हुआ था, मतलब बहुत ही बुरा हाल। तो मेरा मतलब है कि व्यू ने बेड़ा गर्क करके रख दिया है और उसकी वजह से, सिर्फ उसकी वजह से मैं एग्जाम सेंटर में जाना पसंद नहीं करूंगा।
जो प्रोमेट्रिक का टेस्ट सेंटर था that was a pleasure to go, we look forward to के यार कब एग्जाम देना है, बड़ा मजा आता था वहाँ एग्जाम देने का। तो ये एक प्रॉब्लम है पाकिस्तान के हवाले से कि यहाँ व्यू के टेस्ट सेंटर अच्छी जगहों पे शायद ना बने हुए हों। ठीक है जी, I am keeping the question open. Fayaz साहब और तौकीर साहब, बीच में सलीम साहब कुछ कहना चाह रहे हैं।
जी सर, ये जो अभी आपने बात की एग्जाम बेस्ड जो सेंटर बेस्ड है सर, यहाँ पे मैंने जो लास्ट टाइम गया था तो सर ये यूईटी लाहौर में बना था मेरा सेंटर, तो बड़ा पुरसकून था, बड़ा अच्छा था, मतलब मुझे नहीं लगा कि कोई प्रॉब्लम हुई है।
अच्छा,
ये यूईटी लाहौर की मैं बात कर रहा हूँ।
राइट, मतलब
लाहौर में कोई पाँच से छह जगह थी जो इन्होंने इनकी वेबसाइट पे दी हुई है, P M I dot O R G.
बिल्कुल बिल्कुल।
तो मुझे यूईटी में इसलिए सिलेक्ट की चूंकि मैं ऑलरेडी यूईटीएन हूँ, ऑलरेडी सिविल इंजीनियर हूँ, तो मैंने फिर वहीं पे मैंने कहा चलो चलते, तो सर वो बड़ा पुरसकून था वैसे तो।
बिल्कुल। जबरदस्त जबरदस्त। अगर आपको ये इंश्योर्ड है कि ये जगह पुरसकून है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन मेरा जाती एक्सपीरियंस Islamabad का था और यहाँ पे एक टेस्ट सेंटर जो मैं ब्लू एरिया में है, मैं कहूँगा उधर कोई भी ना जाए।
हम्म हम्म हम्म।
तो बेहतर यही है कि जो टेस्ट सेंटर्स हैं आप अगर एक दफा उसको विजिट कर लें, देख लें वहाँ क्या एनवायरनमेंट है, तो कम से कम आपको सुकून हो जाएगा कि यार यहाँ एग्जाम देना सूटेबल है या नहीं है।
ओके।
मैंने एक एग्जाम जो दिया था उसमें वो ठक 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 की होती रही, मेरा दिमाग खराब हो गया था उसके अंदर।
हम्म।
तो मतलब ये
<laughs> और सर पेपर की जो जी जी पेपर की सर जो जरूरत पेश आती है वो जैसे ये क्रिटिकल पाथ मेथड वगैरह है, या जो वो कोई वो ईवीएम वगैरह के क्वेश्चंस हैं जहाँ पे थोड़ी सी कैलकुलेशन इन्वॉल्व है, तो मे बी वहां पे जरूरत पड़े।
जी जी हाँ बिल्कुल बिल्कुल हाँ जी बिल्कुल। दूसरा ये है कि जो अदरवाइज इसके इन बातों के अलावा एग्जाम देने का मजा सेंटर में ही आता है, राइट? तो एग्जाम तो सेंटर में ही बात बनती है, लेकिन सेंटर को जरूर देख लीजिए कि उसकी एनवायरनमेंट अगर खराब है तो फिर चांस ना लिया जाए। जहां तक घर पे एग्जाम देने का की बात है, यहाँ दो बातें आ जाती हैं। एक तो ये बदनाम बहुत है, हर कोई समझता है चीटिंग यही होगी और लोग करते भी रहे हैं। इंडियंस ने बहुत ज्यादा नाम बदनाम किया है इस मामले में, वो बाकायदा इश्तेहार देकर लोगों के एग्जाम देते रहे, जिसकी वजह से PMI कॉशियस हो गई है। <clears throat> पिछले दिनों में यूएई में बहुत से कैंडिडेट्स का PMP कैंसिल कर दिया गया, पूरे बैच का, जिन्होंने घर से एग्जाम दिए थे, क्योंकि उस टाइम के दौरान इंडियंस ने बहुत से लोगों के एग्जाम दिए, which is you know objectionable. तो उनको समझ तो आई कोई नहीं पीएम PMI वालों को कि गलती कहाँ हुई है। उन्होंने पकड़ के उस पीरियड के अंदर जितने लोगों ने एग्जाम दिए थे उनकी PMP एग्जाम कैंसिल कर दिया। तो ये एक थोड़ा सा एक नेगेटिव पॉइंट है। दूसरी नेगेटिविटी जो आपके एग्जाम घर से देने की है वो ये है कि उसमें they want to take control of your camera and mic.
बहुत अच्छी बात है। बट अगर आपने कोई फायरवॉल्स वगैरह लगा रखी हैं तो you can be in a real fix. Firewall बंद नहीं होगी, मसले क्रिएट होंगे। अगर आप थोड़े टेकी नहीं है तो वो थोड़ी देर बाद फायरवॉल फिर ऑन हो जाएगी, तो वो उसके ऊपर प्रॉब्लम होगी। फायरवॉल आपको मुकम्मल तौर पे बंद करनी पड़ेगी, फिर कहीं जाके प्रॉक्टर कर सकेगा। आ, मैंने ये भी कोशिश की थी शुरू में कि जब मैं एग्जाम देना चाह रहा था तो मैंने फायरवॉल बंद भी करके देखा, लेकिन मुझे प्रॉब्लम्स आ रहे थे। Anyways, if you can fix that and you can go for a proctored exam, वो बाकी प्रोसीजर आपको वो बताते हैं कि आपने किस तरह पूरा कमरा कैमरे में व्यू करवाना है, अपनी आइडेंटिटी किस तरह दिखानी है, वो पूरा प्रोसीजर बना हुआ है। <clears throat> उसको आप फॉलो करें तो घर में तो ज्यादा आसानी से एग्जाम दिया जा सकता है। जी सलीम साहब।
सर मेरा एक और भी ख्याल है कि घर में बिल्कुल आसानी तो है या कोई और, तो वो भी मेरा ख्याल है सेंटर में ज़रा थोड़ी सी इस चीज़ की श्योरिटी होती है कि इस टाइप के इश्यूज नहीं आएंगे।
जी जी, ये बात तो है, ये बात तो है। अब मेरे पास यूपीएस वगैरह लगा हुआ है, सब कुछ है, मेरा कभी भी डाउन नहीं होता, तो मैं तो कॉन्फिडेंस से कह सकता हूँ कि गुजारा कर लूंगा। लेकिन अगर आपके कोई ऐसे प्रॉब्लम्स हैं, बेशक that is that could be a problem.
Right.
Yes sir, additionally family वगैरह की वजह से भी होता है, अगर बच्चे हों तो डेफिनेटली उसमें डिस्टरबेंस <laughs> तो वो I think that's वो भी फैक्टर है हमारा।
हाँ बिल्कुल, जी जी जी, आपको किसी और जगह जाके बैठना पड़ेगा, आप बच्चों वाले घर में नहीं बैठ सकते।
करेक्ट,
वो एक तो है ना कि बच्चे कमरे में आ जाएं, वो तो अलग बात है। एक तो है उनके बैकग्राउंड नॉइज बहुत ज्यादा होती है, वो दूसरे कमरे में बैठा हुआ बच्चा रो रहा है, उसकी आवाज इधर आ जाएगी, तो वो बड़ा अजीब सा होता है।
एग्जैक्टली।
और माइक आप बंद कर नहीं सकते, वो आपको खुला रखना पड़ता
अच्छा अच्छा अच्छा, वो कैमरा और माइक तो I think through throughout आपको ओपन रखना है।
है। जी, वो थ्रू आउट ओपन रखना पड़ता है।
सही है। और कमरे में I think वो ये भी है कुछ गाइडलाइन कि कोई और नहीं होना चाहिए ना, यानी अगर कोई भी नहीं ना, इनफैक्ट किड भी नहीं अलाउ होता।
नहीं नहीं नहीं, कोई नोबडी, नो एक उसका कुछ भी नहीं जी, कोई भी नहीं अंदर आ सकता।
अच्छा, हाँ हाँ हाँ,
और कमरा, कमरे का दरवाजा आप अपनी बैक पे रखते हैं, कमरे का एक ही दरवाजा होना चाहिए और वो आपकी कमर के पीछे होना चाहिए, ताकि कोई अंदर आता जाता हो तो पता चल जाएगा कोई अंदर हुआ है। और जो ही कोई अंदर आएगा आपका एग्जाम जो है वो खतरे में पड़ जाएगा।
करेक्ट। तो फिर तो
और सर सेंटर में जो एक प्रॉब्लम हुई ना, मैं वो भी बता दूं ताकि बाकी ऑडियंस भी सुन ले। सर वो ये हुआ कि जो मेरे बिल्कुल साथ वाली सीट पे जो पेपर दे रहा था सर, वो उसका कुछ लिखने वाला काम ज्यादा था, टाइपिंग वाला। वो कीबोर्ड को वो इतनी जोर जोर से मारे थे कि जैसे पता नहीं वो what he wants to do.
राइट,
वो चीज बड़ा डिस्टर्बिंग थी।
हाँ,
वो लिखने वाला उनका ज्यादा था, मे बी वो PMP नहीं था, कुछ और कर रहे थे वो तो, मगर वो लिखने वाला वो बड़ी जोर जोर से, मे बी सर, तो ये एक नॉइजी था।
तो टॉफल वगैरह हो। बिल्कुल बिल्कुल, नहीं नहीं बिल्कुल होता है। मुझे प्रोमेट्रिक में एक दफा ये प्रॉब्लम फेस हुआ और मैंने उनको बताया, तो उन्होंने फिर ये किया कि उन लोगों को दूर दूर बिठाते थे, जो टॉफल वाले थे उनके साथ PMP वालों को नहीं बिठाते थे, तो ये उन्होंने कर दिया था।
हम्म, वो सर एयर प्लग्स भी दे देते हैं कि कानों में लगा लें आप, वो भी दे रहे थे वो।
ईयर प्लग भी देते हैं, बिल्कुल सही है।
लेकिन जब आदमी सेंसिटिव हुआ होता है ना तो उसको एक छोटी सी आवाज भी बहुत बड़ी लगती है।
जी जी। जी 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 बिल्कुल सही है।
ओके जी, this question is covered और इस पे मजीद बात करनी है फयाज साहब?
Done sir, thank you.
नहीं sir, addressed sir, thank you.
Okay, wonderful.